नमस्कार, जय जोहार। साथियों, JAGO PANCH में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, आज मैं अ, कुछ ऐसा संवेदनशील विषय आपके सामने लेके आया हूं जिसे हमारे समाज के एक जाति विशेष के लोगों में बहुत ही सम्मान, मान, आस्था, श्रद्धा या विश्वास के साथ पूजा जाता है, उन्हें अपनी जाति का बताया जाता है। और साथ ही साथ संयोग वो ये भी है कि वह मेरी ही जाति से जुड़ा हुआ है, यानी यादव जाति से आज का ये मामला जुड़ा हुआ है। तो आज जो सबसे बड़ा मसला है कि आज हमारे समाज में जिस यादव समाज ने श्री कृष्ण को जिस तरह से सीना ठोक के कहते हैं कि हम कृष्णवंशी हैं, कृष्ण हमारे हैं, हम कृष्ण के हैं, तो आज इस विषय में थोड़ी सी मैं बात उनके सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि ये ज़रूरी है, ये हमारे समाज का एक महत्वपूर्ण अंग है। श्री कृष्ण को हमारे समाज में बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल है। उन्हें अपना इष्ट देव, देवता, भगवान या अपने जाति का कुल देवता, महापुरुष, अन्य अन्य नामों से लोग उन्हें जानते हैं और श्री कृष्ण को अपने से अलग होकर बर्दाश्त भी नहीं कर पाते। श्री कृष्ण को अलग करने की अगर बात कर लो तो श्री कृष्ण के नाम पर अगर उनसे अलग करने की बातें करो तो निश्चित तौर पर वह भयभीत हो जाते हैं, आतंकित हो जाते हैं। यानी श्री कृष्ण के बिना अपना वजूद उन्हें कुछ नहीं समझ में आता। और अगर श्री कृष्ण का नाम ले लो, उनकी जय जयकार कर दो, तो यादव समाज में उनका सब कुछ ले लो, उनका जो भी मांगो तुरंत देने को तैयार। मतलब इतनी आस्था, इतना विश्वास श्री कृष्ण के नाम पर है। लेकिन हमारा समाज है, हमारा ये जो यादव जाति है, यह ये मानने को तैयार नहीं होती कि श्री कृष्ण ने ही उनका समूल विनाश कर दिया था। जिस प्रकार परशुराम ने क्षत्रियों का विनाश कर दिया था, उसी प्रकार श्री कृष्ण ने भी यादवों का विनाश कर दिया था। वह कैसे किया था, यह मैं अपनी तरफ से, इसमें मेरा कोई एक वक्तव्य नहीं है, केवल मैं महाभारत के उस अंश को आप तक पहुंचा रहा हूं जहां पर श्री कृष्ण ने एक एक यादवों को मार दिया था और उनके जो बचे थे उनको श्री कृष्ण ने मार दिया था। उसके पहले जितने थे वो सब आपस में लड़के मर गए। तो यहां पर सवाल बड़ा उठता है कि हमको क्यों छोड़ दिया? अगर हम उन्हीं के वंश से, जब उस समय बता दिया कि उन्होंने सारे यदुवंशियों को मार दिया था, जैसे परशुराम ने सभी क्षत्रियों का विनाश कर दिया था और यहां पर श्री कृष्ण ने उसी तरह समस्त यादवों का विनाश कर दिया था। तो सवाल उठता है कि आज के यादव कौन हैं, ये कहाँ से आए, यह कैसे कृष्णवंशी हो गए? लेकिन मैं इस पे ज़्यादा टीका टिप्पणी भी नहीं करूंगा क्योंकि ये संवेदनशील थोड़ा विषय है। लेकिन महाभारत के उस अंश को मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगा कि जिसने आपको आप ही के द्वारा खत्म करने की जो योजना बनाई है। महाभारत ये मेरी लिखी नहीं है। महाभारत किसकी लिखी है? ये किसी यादव की लिखी नहीं है। महाभारत किसकी लिखी है? उस बिचौलिए की। वो बिचौलिया जो हमें और ईश्वर को मिलाता है, ईश्वर के बारे में हमें बताता है। उसी ने हमें बताया कि श्री कृष्ण अवतार थे, उसी ने हमें बताया कि श्री कृष्ण भगवान थे, श्री कृष्ण ईश्वर थे। तभी हमने जाना, नहीं तो हमको ना पता चलता। और ये पुस्तक भी हमें यही बता रही है कि हमारे श्री कृष्ण भगवान थे। तो चर्चा जरूरी है कि श्री कृष्ण ने वास्तव में यादवों के लिए कौन सा हित का काम किया है, श्री कृष्ण ने यादवों के विकास के लिए क्या काम किया है, उन्नति के लिए क्या काम किया है, यह जानना बड़ा जरूरी है। तो आइए चलते हैं जहां पर लिखा गया है तृतीयोध्याय महाभारत का, कृतवर्मा आदि समस्त यादवों का परस्पर संहार। और यादवों का संहार क्यों, यह वैशा वैशंपायन जी बताएंगे। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय द्वारका के लोग रात को स्वप्नों में देखते थे कि एक काले रंग की स्त्री अपने सफ़ेद दांतों को दिखा दिखाकर हंसती हुई आई और घरों में प्रवेश करके स्त्रियों का सौभाग्य चिन्ह लूटती हुई सारी द्वारका में दौड़ लगा रही है। अब यही सारे स्वप्न जो जितने थे वहाँ पर वो सभी को दिखाई दे रहे थे द्वारका के लोगों को। क्या यह संभव है? यह केवल आप लोगों को बताने के लिए यह वीडियो बना रहा हूं मैं, आपको समझने के लिए बना रहा हूं। आप इस पर गौर करिएगा, क्या सभी को एक जैसे स्वप्न आ सकते हैं? यह अपने मानस पटल पे यहां जरूर रखिएगा। अग्निहोत्र गृहों में जिनके मध्य भाग में वास्तु की पूजा प्रतिष्ठा हुई है, ऐसे घरों में भयंकर गिद्ध आकर वृष्णि और अंधक वंश के मनुष्यों को पकड़ पकड़ कर खा रहे हैं, यह भी स्वप्न में दिखाई देता था। अत्यंत भयानक राक्षस उनके आभूषण, छत्र, ध्वजा और कवच चुरा कर भागते देखे जाते थे। अब आप सब गौर करिएगा, कितनी मजेदार कहानियां हैं। और फिर जिसकी नाभि में वज्र लगा हुआ था, जो सबको सब लोहे का ही बना था, वह अग्निदेव का दिया हुआ श्री विष्णु का चक्र वृष्णवंशियों के देखते देखते दिव्य लोक में चला गया था। जो चक्र यहां पर आया था वह दिव्य लोक में चला गया।
भगवान जो के सूर्य के समान तेजस्वी और जुता हुआ दिव्य रथ था, उसे दारू के देखते देखते घोड़े उड़ा ले गए। वे मन के विशाल वेगशाली चारों श्रेष्ठ घोड़े समुद्र के जल के ऊपर से ही चले गए। यानी यह समुद्र के ऊपर से घोड़े चले जाना, यह भी सब स्वप्न में दिखाई दे रहा है। बलराम और श्री कृष्ण जिनकी सदा पूजा करते थे, उन ताल और गरुड़ के चिन्ह से युक्त दोनों विशाल ध्वजों को अप्सराएं उठा के ले गईं और दिन रात लोगों में यह बात कहने लगी कि अब तुम लोग तीर्थ यात्रा के लिए निकलो। अब तदंतर पुरुष श्रेष्ठ वृष्णि और अंधक महारथियों ने अपनी स्त्रियों के साथ उस समय तीर्थ यात्रा करने का विचार किया। अब उनमें द्वारका छोड़कर अन्यत्र जाने की इच्छा हो गई थी। अब देखिए, तब अंधकों और विष्णुओं ने नाना प्रकार के भक्ष्य, भोज्य, पेय, मद्य और भांति भांति के मांस तैयार करवाए। अब देखिए, ये श्री कृष्ण का जो परिवार था, यह क्या क्या खाया करता था उस समय, इसमें दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? नाना प्रकार के भक्ष्य, भोज्य, पेय, मध्य और भांति भांति के मांस तैयार करवाए। इसके बाद सैनिकों के समुदाय शोभा संपन्न और प्रचंड प्रचंड तेजस्वी थे। रथ, घोड़े और हाथियों पर सवार होकर नगर से बाहर निकल लिए। उस समय स्त्रियों सहित समस्त यदुवंशी प्रभास क्षेत्र में पहुंचकर अपने अपने अनुकूल घरों में ठहर गए। उनके साथ खाने पीने की बहुत सारी सामग्री थी। परमार्थ ज्ञान में कुशल और योग बेता उद्धव जी ने देखा कि वीर यदुवंशी समुद्र तट पर डेरा डाले बैठे हैं। तब वे उनसे आकर पूछकर विदा लेकर वहां से चल दिए। महात्मा उद्धव भगवान श्री कृष्ण को हाथ जोड़ प्रणाम करके जब वहां से प्रस्थित हुए, तब श्री कृष्ण ने उन्हें वहां रोकने की इच्छा नहीं की, क्योंकि वे जानते थे ये यहाँ ठहरे हुए वृष्णवंशियों का विनाश होने वाला है और वहाँ पर जो वृष्णवंशी थे इनका सबका विनाश होने वाला है। काल से घिरे हुए वृष्णि और अंधक महारथियों ने देखा उद्धव अपने तेज से पृथ्वी और आकाश को व्याप्त करके वहां से चले जा रहे थे। उस महामनस्वी यादवों के यहाँ ब्राह्मणों को जिमाने के लिए जो अन्न तैयार किया था, उसमें मदिरा मिलाकर उसकी गंध से युक्त उस भोजन को उन्होंने बानरों में बांट दिया। और फिर उसके बाद तदंतर वहाँ सैकड़ों प्रकार के बाजे बजने लगे, सब ओर नटों नर्तकों का नृत्य होने लगा। इस प्रकार प्रभास क्षेत्र में प्रचंड तेजस्वी यादवों का वह महापान आरंभ हो गया। यानी कि यादव वहां पर पहुंचे हुए थे महापान के लिए। महापान क्या? मद्य पिएंगे और मांस खाएंगे। ऐसा कौन लिख रहा है? ये लिख रहा है वो बिचौलिया जिसने यादवों और कृष्ण भगवान के बीच में मध्यस्थता की, उसने ये आपकी कहानी लिखी है, ये मैंने नहीं लिखी है। इस कहानी को गौर करिएगा, सुनिएगा। और मैं ये कहता हूं कि ये गीता प्रेस गोरखपुर की महाभारत आप खुद लेकर पढ़िएगा। जब आप इसे खुद लेकर पढ़ेंगे तो आपको ये एहसास होगा कि कैसे आपके ही अपने को आप ही से मरवा दिया। यह साफ साफ स्पष्ट इसमें दिखाई देगा। श्री कृष्ण के पास ही कृतवर्मा सहित बलराम सत्यादि और बभ्रू पीने लगे, यानी श्री कृष्ण के पास ही बैठ गए और पीने लगे। और श्री कृष्ण गोपियों का उद्धार करने के लिए, गोपियों को ज्ञान देने के लिए वहां नदी के तट पर निर्वस्त्र स्नान करती गोपियों के वस्त्र को सीख देने के लिए वह जाते हैं और उन्हें सीख दे लेते हैं। लेकिन यहां पर श्री कृष्ण यादवों को सीख नहीं दे पा रहे हैं, अपने परिवार को सीख नहीं दे पा रहे हैं। उनके साथ बैठकर वो पीने लगे और वह खुशी से खुशी है कि ये पी रहे हैं, पीते रहें। पीते पीते सत्याकी सत्यकी मद से उन्मत्त हो उठे और यादवों की सभा में कृतवर्मा का उपहास तथा अपमान करते हुए इस प्रकार बोले। अब यहां पर बैठे हुए हैं, उन्होंने महाभारत का युद्ध एक साइड होके लड़ा और श्री कृष्ण ने बहुत सारा ज्ञान लोगों को दिया, कितनों का उन्होंने उद्धार किया, उनकी हत्या करके नहीं, उनको मार के नहीं, उनको ज्ञान देकर। लेकिन यहां पर वो ज्ञान उनका अपने परिवार के लिए शून्य था। भगवान होते हुए, विष्णु का अवतार होते हुए उन्होंने अपने ही वंश को चाहते तो श्राप से मुक्ति दिला लेते। जो श्राप इतना भयंकर था ब्राह्मणों ने दिया हुआ, उस श्राप को कम करा सकते थे, लेकिन वह श्राप को भी कम ना करा पाए। यहां तो श्राप का मतलब शून्य होता है, श्राप कुछ नहीं होता है। और श्राप देने से ही यदि किसी को कुछ हो जाता तो आज श्राप दे दे के ये ब्राह्मण जाति सुपर पावर और बन गई होती, सारे खत्म होते होते नष्ट हो गए होते। लेकिन कोई नष्ट नहीं हुआ, खत्म नहीं हुआ। इसके पीछे बड़ा कारण यह है कि ये श्राप माने कुछ नहीं। लेकिन यहां पर फिर भी हम चर्चा करेंगे, क्योंकि हमारे सामने ये पुस्तक है। जब ये पुस्तक है, इसमें लिखा हुआ है, लिखा है गया है और हमारे समाज में इसको मान्यता मिली है। हमारा समाज इसे आस्था और विश्वास से जोड़ता है। तो जो आस्था और विश्वास से जोड़ता है, तो हमें भी इसमें लिखी हुई चीज़ों पर आस्था है, तो हमारी आस्था को ये ठेस क्यों पहुंचा रहे हैं कि हमारे अपने को ही, हमारे अपने से ही क्यों मरवा रहे हैं? इसके बारे में या तो सत्यता की जानकारी दें, प्रमाणिक जानकारी दें, और यदि नहीं तो ऐसी पुस्तकों को हमारे समाज से हटा लेना चाहिए जो हमारे समाज में अपनों को ही अपने को मारने के लिए प्रेरित करें। आइए चलते हैं फिर देखिए इसमें सत्याकी जैसे कि पीते पीते वो यादवों की सभा में कृतवर्मा का उपहास किया और अपमान करते हुए इस प्रकार बोले, हार्दिक्य, तेरे सिवा दूसरा कौन ऐसा क्षत्रिय होगा जो अपने ऊपर आघात ना होते हुए भी रात में मुर्दों के समान अचेत पड़े हुए मनुष्यों की हत्या करेगा। तूने जो अन्याय किया है उसे यदुवंशी कभी क्षमा नहीं करेंगे। और सत्याकी के ऐसा कहने पर रथियों में श्रेष्ठ प्रद्युम्न ने कृतवर्मा का तिरस्कार करके सत्याकी के उपर्युक्त वचन की प्रशंसा एवं अनुमोदन किया। यह सुनकर कृतवर्मा अत्यंत कुपित हो कुपित हो उठा और बाएं हाथ से उंगली का इशारा करते करके सत्यकी का अपमान करता हुआ बोला, अरे युद्ध में भूरिश्रवा की बांह कट गई थी और वे मरणांत उपवास का निश्चय करके पृथ्वी पर बैठ गए थे। इस अवस्था में तूने वीर कहलाकर भी उनकी क्रूरता पूर्वक हत्या क्यों की? अब ये तो बात सत्य है कि कोई सरेंडर कर गया और सरेंडर करने के बाद भी उसकी हत्या कर दी जाए, यह मानवता के खिलाफ है और वीरता के खिलाफ है। कृतवर्मा की यह बात सुनकर शत्रु वीरों का संहार करने वाले भगवान श्री कृष्ण को क्रोध आ गया। उन्होंने रोषपूर्ण टेढ़ी दृष्टि से उसकी ओर देखा। उस समय सत्याकी ने मधुसूदन को सत्यजित के पास जो स्यमंतक मणि थी उसकी वह कथा कह सुनाई, अर्थात यह बताया कि कृतवर्मा ने ही मणि के लोभ में सत्राजित का वध करवाया था। यह सुनकर सत्यभामा के क्रोध की सीमा न रही। वह श्री कृष्ण का क्रोध बढ़ाती हुई और रोती हुई उनके अंक में चली गई। तब क्रोध से भरे हुए सत्याकी उठे और इस प्रकार बोले, सुमध्य में यह देखो, मैं द्रौपदी के पांचों पुत्रों के धृष्टद्युम्न और शिखंडी के मार्ग पर चलता हूं, अर्थात उनके मारने का बदला लेता हूं और सत्याकी की शपथ खाकर कहता हूं कि जिस पापी दुरात्मा कृतवर्मा ने द्रोणपुत्र का सहायक बनकर रात में तोते समय सोते समय, थोड़ा प्रूफ रीडिंग प्रॉब्लम है, सोते समय उन वीरों का वध किया गया था, आज उसकी भी आयु और यश का अंत हो गया। ऐसा कहकर कुपित हुए सत्याकी ने श्री कृष्ण के पास दौड़कर तलवार से कृतवर्मा का सिर काट लिया। अब यहाँ पर देखिए श्री कृष्ण यह बैठे बैठे देखते रहे। ये इनका परिवार है जो आपस में लड़ रहा है और ये विष्णु के अवतार थे और विष्णु के अवतार ने अपनों को ही बचाने का काम नहीं किया, जबकि ये ज्ञान से इन सबकी बुद्धि बदल सकते थे।
लेकिन बदले नहीं। क्यों? आखिर श्री कृष्ण का यादवों से क्या वैर था, क्या दुश्मनी थी, या इसे लिखने वाले की यादवों से दुश्मनी जरूर रही होगी। जिसने ये लिखा है उसने यादवों से ये दुश्मनी का अपना ये जो दंश है वो निकाला है, क्योंकि इस तरह वो कुछ कर नहीं पा रहा था तो उसने इस पुस्तक का निर्माण करके आपस में ही दिखा दिया कि यादव तो आपस में ही लड़कर मर जाते हैं। तो साथियों, ये आपको समझना है कि हमारे साथ ये कौन सा कलमकार छल कर रहा है, क्योंकि ये कलम के नहीं, तलवार का नहीं, ये कलम का वार है और कलम का वार बहुत तगड़ा वार होता है। ये यादव वंश को समझना पड़ेगा। फिर वे दूसरे दूसरे लोगों का भी सब ओर घूमकर वध करने लगे। यह देखकर भगवान श्री कृष्ण उन्हें रोकने के लिए दौड़े। देखिए, जब सब मारने लगे एक दूसरे को दौड़े, लेकिन कर कुछ नहीं पाए। चाहते तो सब कुछ कर लेते, क्योंकि इन्होंने तो सृष्टि निर्माण किया था, और लेकिन यहां पर वो दौड़े थे बस खाली बचाने के लिए नहीं। महाराज, इतने में ही काल की प्रेरणा से भोज और अंधक वंश के समस्त वीरों ने एक मत होकर सत्यकी को चारों ओर से घेर लिया। उन्हें कुपित होकर तुरंत धावा करते देख महातेजस्वी श्री कृष्ण काल के उलटफेर को जानने के कारण कुपित नहीं हुए। वे सब के सब मदिरा पान जनित मद के आवेश में उन्मत्त हो उठे थे। इधर कालवर्मा मृत्यु भी उन्हें प्रेरित कर रहा था, इसलिए वे जूठे बर्तनों से सत्यकी पर आघात करने लगे। जब सत्यकी इस प्रकार मारे जाने लगे, तब क्रोध में भरे हुए रुक्मणी नंदन प्रद्युम्न उन्हें संकट से बचाने के लिए स्वयं उनके और आक्रमणकारियों के बीच में कूद पड़े। प्रद्युम्न भो, भोजों से भिड़ गए और सत्यकी अंधकों के बीच जूझने लगे। अपनी भुजाओं के बल से सुशोभित होने वाले वो दोनों वीर परिश्रम के साथ विरोधियों का सामना कर रहे थे, परंतु विपक्षियों की संख्या बहुत अधिक थी, इसलिए वे दोनों श्री कृष्ण के देखते देखते उनके हाथ से मार डाले गए। श्री कृष्ण देख रहे हैं और वो उनके ही आगे मार डाले गए। यानी हमारे साथ साक्षात प्रभु ब्रह्मांड के रचयिता बैठे हुए हैं और कोई आके मार रहा है, और यहाँ पर वो कह रहे हैं कि हम तुम्हारे हैं, तुम्हारे परिवार में जन्म लिए हैं, हमारा तुम्हारा खून एक है, लेकिन यहाँ पर वो खून एक वाला काम नहीं कर रहा है और वो मार रहे हैं, वो खड़े खड़े देख रहे हैं। सत्यकी तथा अपने पुत्र को मारा देख गया देख यदुनंदन श्री कृष्ण ने कुपित होकर एक मुट्ठी एरका उखाड़ ली। उनके हाथ में आते ही वह घास वज्र के समान भयंकर लोहे का मूसल बन गई। फिर तो ज्यों ज्यों साम जो जो सामने आया उन सबको श्री कृष्ण ने उससे मार गिराया। उन, उन उस समय काल से प्रेरित हुए अंधक, भोज, शिनी, वृषवंश के लोगों ने उस भीषण मारकाट में उन्हीं मूसलों से एक दूसरे को मारना आरंभ किया। नरेश्वर, उनमें से जो कोई भी क्रोध में आकर एरका नाम का घास लेता, उसी के हाथ में वह वज्र के समान दिखाई देने लगती थी।
पृथ्वीनाथ एक साधारण तिनका भी मूसल होकर दिखाई देता था। यह सब ब्राह्मणों के श्राप का ही प्रभाव था। यहाँ पर जो यादवों को ब्राह्मण का श्राप मिला था उसकी वजह से यह मारे जा रहे थे। घास भी त्रिशूल बन जा रही थी। राजन, वे जिस किसी का तृण का प्रहार कर रहे थे, अभेद्य वस्तु का भेदन कर डालता था, वज्रमय मूसल के समान सुदृढ़ दिखाई देता था। भरतनंदन उस मूसल से पिता ने पुत्र को और पुत्र ने पिता को मार डाला। जैसे पतंगे आग में कूद पड़ते हैं, उसी प्रकार कुकुर और अंधक वंश के लोग परस्पर जूझते हुए एक दूसरे पर मतवाले होकर टूट पड़े थे। और वो नज़ारा वहाँ कर देखने लायक था, क्योंकि वहाँ पर बैठे हुए थे उन्हीं के वंश के श्री कृष्ण, यानी हमारे ही वंश के श्री कृष्ण, हमारा ही विनाश हो रहा है, खुशी खुशी देख रहे थे। वहाँ पर तो परशुराम और क्षत्रियों में दुश्मनी के कारण मारकाट हो रही थी, यहाँ पर तो हमारा अपना बैठा हुआ था, हमारा अपना अवतार बैठा हुआ था, हमारा अपना परिवार बैठा हुआ था और हम मारे जा रहे थे और वो देख रहा था। ऐसे कृष्ण की जय जयकार हमारे समाज को, हमारे वंश को जरूर करनी चाहिए, क्योंकि हम खुशी होते हैं कि हमारा अपना मार रहा है, कोई गैर तो नहीं मार रहा। तो हमें ऐसे मार खाने की आदत डालनी चाहिए। वहाँ मारे जाने वाले किसी योद्धा के मन में वहाँ से भाग जाने का विचार नहीं होता था। काल चक्र के इस परिवर्तन के जानते हुए महाबाहु महामधुसूदन वहाँ चुपचाप सब कुछ देखते रहे और मूसल का सहारा लेकर खड़े रहे। हमारे प्रभु श्री कृष्ण खड़े हैं, मरो, हम तो तुम्हें मारने ही आए हैं। तो कौन सा मुंह लेकर यादव, आज यादव समाज ये कहता है कि हम उन्हीं के वंश के हैं। इतना सब हो जाने के बाद पूरा वंश विनाश हो रहा है आंखों के आगे, वो मूसल का सहारा लेकर खड़े हैं, मर लो जिसको मरना है। तो यहां पर साजिश करता श्री कृष्ण नहीं है, यहां साजिश करता ये कलम वाला है, जिसने ये महाभारत लिख डाली है, ये है असली साजिशकर्ता। इसमें श्री कृष्ण का दोष नहीं है, क्योंकि भगवान भी अगर कहीं जन्म लेते, अगर होते कहीं जन्म लेते तो इस प्रकार का कृत्य न करते कि अपने ही परिवार पे लांछन लगवा लेते। कभी ऐसा हो सकता है? ये सोचने वाली बात है। जब एक आम मानव, तुच्छ मानव, एक छोटा सा जानवर का पिल्ला भी दूसरा कोई जानवर अगर अपने उस कौम पे हमला कर रहा होता है, उस बिरादरी पे, तो दौड़ पड़ता है उसको काटने के लिए। तो श्री कृष्ण विष्णु का अवतार, भगवान का अवतार होते हुए जिस परिवार में जन्मे हुए थे उसे लड़ता देख के मर ये मार सकते थे, मान सकते थे, कर सकते थे? ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा कदापि नहीं हो सकता। ये छल कलमकारों का है और इन्हीं कलमकारों को ही हमें समझना है। फिर देखिए, भारत श्री कृष्ण जब अपने पुत्र सांब, चारुदेव और प्रद्युम्न को तथा पोते अनिरुद्ध को भी मारा गया देखा, तब उनके क्रोध की अग्नि प्रज्वलित हो उठी। अपने छोटे भाई गद को रणसैया पर देखकर पड़ा देखकर वे अत्यंत रोष से आग बबूला हो उठे। फिर शार्ङ्ग धनुष, चक्र और गदा धारण करने वाले श्री कृष्ण ने उस समय शेष बचे हुए समस्त यादवों का संन्यास कर दिया, पूर्वों को खत्म कर दिया। श्री कृष्ण जो बचे हुए थे सभी यादवों को मार दिया, खत्म कर दिया। पुरुषोत्तम साथियों, आप सभी ने देखा कि किस प्रकार श्री कृष्ण ने समस्त यादव जाति का समूल नाश कर दिया, उनका संहार कर दिया। तो आप सभी आज भी उन्हें अपने आराध्य के रूप में, अपने वंश के रूप में और अन्य जो आपका आस्था या विश्वास जो कहता है उसके रूप में आप सभी मान सम्मान करते लगातार चले आ रहे हैं। इतना सब हो जाने के बाद भी कि उन्होंने समस्त यादवों का विनाश कर दिया, लेकिन ये समस्त यादवों का विनाश श्री कृष्ण ने नहीं किया, या श्री कृष्ण नामक व्यक्ति ने नहीं किया, या भगवान ने नहीं किया, या यूं कहें हम कि यदि वास्तव में भगवान होता तो कम से कम अपने परिवार को इस तरह बदनाम करने ना तो ना आता, अपनी कौम को बदनाम करने ना आता, यादव जाति को बदनाम करने ना आता। यह जो बदनाम किया गया है, जो श्री कृष्ण को इस तरह का बनाया गया है, यह उस कलमकार का काम है जिसने अपनी कलम से ये लिखा है। और इस कलम से अपनी उसने ऐसा क्यों लिखा है, इसके पीछे के मंतव्य को समझने का प्रयास करिए। यानी जब हम इसके पीछे के मंतव्य को समझेंगे तब हमें समझ में आएगा कि यह पूरी तरह से एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है, ये जो हमारे सामने ये पुस्तक है। और इस तरह की पुस्तकें हमारे समाज में केवल केवल एक छल के रूप में प्रस्तुत करी गई हैं, और वो छल जिस दिन ये समाज समझ गया, ये एंटीनाधारी भारत से बाहर नजर आएगा। तो साथियों, आज का वीडियो ये कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही जो नए साथी देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन की घंटी दबा लें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक त्वरित गति से पहुंच जाए। इसी के साथ आपसे विदा, नमस्कार, जय जोहार।